सो, ये आपके CPCT का प्रीवियस ईयर का पेपर है, जो कि आपको बहुत ज़रूरी होता है एक बार पढ़ना, प्रीवियस ईयर का पेपर देखना। तो कुछ इस प्रकार से आपका प्रीवियस ईयर का पेपर आता है CPCT का, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो चलिए देखते हैं इसमें क्वेश्चंस किस प्रकार के होते हैं। तो विंडोज़ का सॉफ्टवेयर कौन ने बनाया था, मतलब क्वेश्चन से आपका कि विंडोज़ का सॉफ्टवेयर डैश ने बनाया था। तो विंडोज़ जो आप सॉफ्टवेयर यूज़ करते हो लैपटॉप में, वो आपको किसने बनाया था, तो वो आपका है माइक्रोसॉफ्ट का, ठीक है। विंडोज़ का जो आप सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं वो आपका माइक्रोसॉफ्ट ने बनाया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्प्रेडशीट में प्रत्येक बॉक्स को क्या कहा जाता है। आप यदि एम एस एक्सेल यूज़ करते हैं तो उसमें जो स्प्रेडशीट होती है उसमें आप जो होती है प्रत्येक बॉक्स को क्या कहा जाता है, तो आपको पता होना चाहिए, उसको सेल कहा जाता है, ठीक है, सेल। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका, निम्न में से कौन सी प्राथमिक मेमोरी, मतलब मैं प्राथमिक मेमोरी मतलब प्राइमरी मेमोरी आपको बतानी है कि इसमें से प्राइमरी मेमोरी कौन सी है। तो आपकी प्राइमरी मेमोरी है रैम और रोम, यदि आपने पढ़ा हो अच्छे से तो आपकी प्राइमरी मेमोरी होती है रैम, रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है। तो आपका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा, random access memory, RAM, RAM is a primary memory. And जो लोग चैनल पे नहीं आए चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ठीक है। एंड then next देखते हैं आपका, कीबोर्ड पर जीरो से नाइन लेवल वाली कुंजियों को क्या कहा जाता है। अब के आप कीबोर्ड यूज़ करते हो तो कीबोर्ड पे एक तो साइड में लिखी रहती है, राइट हैंड साइड पे आपके जो आ, लिखी रहती है वन टू थ्री फोर, और एक आप कीबोर्ड के जस्ट यूज़ करते हो तो आपके ऊपर भी लिखा रहता है वन टू पूरे नाइन, तो उसको क्या कहा जाता है, तो उसको आपका कहा जाता है न्यूमेरिक की, न्यूमेरिक की उसको बोला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द्वितीय संग्रहण डिवाइस के नाम से पहचाना जाता है, मतलब द्वितीय मतलब सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस बतानी है आपको। सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस क्या होती है, तो सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस आपकी है यहाँ पर हार्ड डिस्क, ठीक है, जो कि हार्ड डिस्क होती है आपकी सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस, ठीक है। Then next question आपका देखते हैं अपन। नेक्स्ट है आपका एक प्लॉटर क्या है, तो प्लॉटर आपको पता रहनी चाहिए कि एक आउटपुट डिवाइस है, इनपुट डिवाइस है। तो प्लॉटर आपकी एक आउटपुट डिवाइस है जो कि डिज़ाइन और ग्राफिक उत्पन्न करने के लिए यूज़ होती है, क्योंकि एक आउटपुट डिवाइस है जो इससे डिज़ाइन और ग्राफिक आप उत्पन्न कर सकते हैं, मतलब बना सकते हैं, ठीक है, प्लॉटर से, ठीक है। Then next question देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोटोज़, साउंड्स और वीडियोज़ से बने आउटपुट को क्या कहा जाता है। यदि आपके पास फोटो है, साउंड है, वीडियो है, तो उस आउटपुट से बना को क्या कहा जाता है, तो उसको बोलता है मल्टीमीडिया, ठीक है। मल्टीमीडिया यदि आप पहले देखते होंगे मल्टीमीडिया मोबाइल आ रहे हैं, तो उन मोबाइल में सारा आपको फ़ोटोज़, साउंड्स, वीडियोस सब कुछ हो जाता था, इसलिए उसे मल्टीमीडिया मोबाइल कहा जाता था, ठीक है। Then next question देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, डैश एक विंडो प्रोग्राम होता है, विंडो प्रोग्राम बताना है जो ऑपरेशन को सुचारू रूप से चलाने के लिए गैर जरूरी चीज़ों को हटाता है और फाइलों के साथ साथ बिना इस्तेमाल की गई डिस्क स्पेस को पुनः व्यवस्थित रीअरेंज करता है। तो वो कौन सा वो है आपका विंडोज़ प्रोग्राम, तो वो है आपका डिस्क रिफ्रेगमेंटर, ठीक है। आपको ये बता याद रखना है डिस्क रिफ्रेगमेंटर जो कि आपका एक विंडोज़ प्रोग्राम है, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बताना है कि फाइल क्या होती है। फाइल क्या होती है आपको पता रहना चाहिए कि एक फाइल को आप क्या बोल सकते हैं। तो file, file is a collection of information, एक कलेक्शन होता है इंफॉर्मेशन का, that has been given a name and store the secondary memory, ठीक है। हिंदी में ही बता देता हूँ मैं, एक फाइल होती है, जानकारी का एक संग्रह होता है जिसे एक नाम दिया जाता है और यह सेकेंडरी मेमोरी में जाकर स्टोर होती है, ठीक है। फाइल जो कि सेकेंडरी मेमोरी में स्टोर होती है जाकर, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सर्कल के एक हिस्से को दिया जाने वाला नाम क्या है। यदि आप सर्कल है उस एक हिस्से को दिए जाने वाला नाम क्या है जिस पर स्टोरेज मीडिया में डेटा लिखा जाता है, जिसमें जिस पर स्टोरेज मीडिया पर डेटा लिखा जाता है, तो उसको आप सर्कल को एक हिस्से को क्या नाम बताते हैं, वो है आपका सेक्टर, सेक्टर उसको कहा जाता है, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इनमें से कौन सा एक इनपुट डिवाइस है। ये आपको चार दिख रहे हैं, इसमें से आपको एक इनपुट डिवाइस बतानी है। तो O R C, optical scanner, voice integration device, तो आपका है इनमें से एक इनपुट डिवाइस नहीं है, तो ये आपके इनपुट डिवाइस नहीं है। माइक्रोफिल्म के लिए कंप्यूटर आउटपुट, ठीक है, माइक्रोफिल्म के लिए कंप्यूटर आउटपुट आपकी इनपुट डिवाइस नहीं है, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, उपयोगकर्ता और विभिन्न सॉफ्टवेयरों के सभी निर्देशन किसके द्वारा किए जाते हैं, तो वो किए जाते हैं सीपीयू के द्वारा। उपयोगकर्ता और विभिन्न सॉफ्टवेयर के सभी निर्देश सीपीयू द्वारा किए जाते हैं, ठीक है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। देन आपको नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी एक वैध फेट फाइल प्रणाली नहीं है। फेट फाइल प्रणाली, तो आपको फेट फाइल आपको पढ़नी पड़ेगी। तो फेट फाइल प्रणाली अब 16 होती है, 12 होती है, 32 होती है, आपकी 24 कभी नहीं होती है, ठीक है। फेट फाइल प्रणाली आपकी फेट 24 नहीं होती है, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एम एस एक्सेल में कौन सा फंक्शन दिए गए हैं मापदंडों को पूरा करने वाली श्रेणी के सभी सेलों का अंकगणितीय माध्य है। तो वो है आपका लास्ट वाला एवरेज इफ फंक्शन जो है वो आपका अंकगणितीय माध्य से सभी सेलों का एक श्रेणी के रूप में मापदंड पूरा करता है, ठीक है। तो आपका आएगा एवरेज इफ.
देन नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ओपन ऑफिस क्लैक में फंक्शन बेस सत्रह दस का क्या आउटपुट होता है, ठीक है। तो आपको ऐसा फॉर्मूला दिया होगा तो आपको बताना है कि उसका आउटपुट क्या होगा, ठीक है। तो आउटपुट का होगा सेवनटीन, ठीक है। ये ओपन ऑफिस सी एल सी का मतलब होता है कैलकुलेटर, ठीक है। तो इसका होगा आपको ऐसे दे दिया बेस सत्रह दस का होगा सेवनटीन, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, डायरेक्टरी के अंदर डायरेक्टरी कहलाती है, मतलब डायरेक्टरी के अंदर डायरेक्टरी, और directory within a directory is called sub directory, ठीक है। डायरेक्टरी के अंदर डायरेक्टरी कहलाती है सब डायरेक्टरी, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, जानकारी साझा करने के लिए एक दूसरे से जुड़े दो या दो से अधिक कंप्यूटर को क्या बन, बनता है। यदि आपका एक कंप्यूटर से दूसरा कंप्यूटर जुड़ा है तो उसके बीच में आपकी क्या प्रोसेस है, वो है आपकी नेटवर्क, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प आपको प्रिंटर के दोनों तरफ प्रिंट करने की अनुमति देता है, तो वो आपका है डुप्लेक्सर। यदि आप प्रिंटर यूज़ कर रहे हैं तो उनको पता होगा, और जो लोग नहीं यूज़ करते तो वो है डुप्लेक्सर, क्योंकि डुप्लेक्सर आप ऑप्शन सेलेक्ट करोगे तो आपको दोनों तरफ प्रिंट करने की अनुमति देता है, ठीक है, डुप्लेक्सर। देन नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा इंकजेट प्रिंटर का लाभ नहीं है। इंकजेट प्रिंटर का आपको लाभ नहीं है बताना है। तो संविदा आकार, कम लागत, कारतूस बदलना आनास आसान, खराब गुणवत्ता की छवि, ये आपके इंकजेट प्रोजेक्ट इंकजेट प्रिंटर का लाभ नहीं है कि खराब गुणवत्ता की छवि, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संपीड़न कंप्रेशन विधि में फाइल को वापस पुनर्प्राप्त करने डैश के रूप में जाना जाता है, तो वो है आपका डिकम्प्रेशन, मतलब असंपीड़न। संपीड़न विधि से फाइल को वापस पुनर्प्राप्त करना असंपीड़न के रूप में जाना जाता है, मतलब डिस्क्रिप्शन, डिकम्प्रेशन, ठीक है। तो ये थे आपके प्रीवियस ईयर के CPCT के पेपर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, और इसी प्रकार के कुछ क्वेश्चन आने वाले हैं जो अभी अगले महीने या एक उसके नेक्स्ट मंथ में जो एग्ज़ाम होगी CPCT की, उसमें आपके बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन होते हैं ये। और जो लोग चैनल पे नहीं आए चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहेगी। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।